नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. Tula Rashi वालों 2020 समाप्त होने को है और अभी नवंबर और दिसंबर का महीना, दो महीना बचे हुए हैं जो आपके जीवन में ढेर सारे बदलाव लेकर आने वाले हैं। आज हम आपसे यही साझा करेंगे आखिर क्या कुछ बदलने वाला है, क्या कुछ आप अचीव करेंगे और क्या कुछ खोएगा। तो चलिए वीडियो के अंत तक बने रहिए और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। तुला वालों, आप पर शनिदेव की ढैया चल रही है। अगर हम नवंबर के महीने की ग्रहों की चाल की बात करें तो देखिए सूर्य और बुध दोनों ही एक साथ आपके लग्न में विराजमान हैं। केतुदेव आपके धन भाव में है, गुरुदेव आपके तीसरे भाव में हैं और शनिदेव आपके चौथे भाव में हैं। मंगल छठे भाव में बैठे हैं और शुक्रदेव आपके बारहवें भाव में रहेंगे। अब यहाँ पर तुला वालों, शुरुआत में थोड़ा सा चिड़चिड़ाहट है, क्योंकि हो सकता है आप बेवजह थोड़े से झुंझलाना सीख जाएं या झुंझलाने लगें। थोड़ा सा आप जो आपके घर में छोटे-छोटे बच्चे हैं उन पर आप थोड़ा सा व्यवहार आपका गड़बड़ रहे तो यहाँ पर इन चीज़ों का ख्याल रखिए, क्योंकि आपका ये निगेटिव व्यवहार आपके घर परिवार में बेवजह वाद विवाद जैसी स्थिति बना सकता है। ऐसे में धैर्य बनाने की आवश्यकता तो है ही, साथ ही साथ आपको अपने माता-पिता और अपने बच्चे हर किसी के साथ रिश्तों को बेहतर करना होगा। वैसे ये जो नवंबर का महीना है ये आपके लिए धन भी देगा और बहुत तेज़ी से आपके जो अधूरे कार्य हैं उसको निपटाने भी आप कोशिश करेंगे। वैसे तो कोई बड़ी उपलब्धि भी इसमें आपको मिलती नजर आएगी। हालांकि थोड़ी बहुत दूसरे सप्ताह के लगभग में कुछ शत्रु विरोधी थोड़ी बहुत चुनौतियां दे दें दे सकते हैं। एक दो दिन ऐसे भारी दिख रहे हैं। लेकिन स्वास्थ्य की बात करें तो अपने स्वास्थ्य का आपको ख्याल रखना होगा, क्योंकि थोड़ी सी मानसिक टेंशन है। जैसे ही सूर्य राशि परिवर्तन करेंगे तो आपके कोई बहुत ही बड़ा सपना, कोई खास इच्छा जो पूर्ति होगी। और इस समय ससुराल पक्ष में के किसी कार्यक्रम वगैरह में भी आप शिरकत करने का आपको मौका मिलेगा। भाग्य का साथ आपको मिल रहा है, लेकिन जो इस नवंबर के महीने का अंतिम वक्त रहेगा वो मिला जुला हुआ रहेगा, ना बहुत अच्छा ना बहुत गड़बड़। तो आइए जानते हैं विस्तार से क्या कुछ होगा इस नवंबर के महीने में। सबसे पहले शुरुआत करते हैं आपके कार्य क्षेत्र से। अगर आप जॉब करते हैं, आप जितना मेहनत करेंगे उसी अनुसार आपको फल भी मिलेगा और आपको पद प्रतिष्ठा की प्राप्ति होती भी नजर आ रही है। आपके साथ जो लोग काम करते हैं इस समय उनका जो आपकी नज़र में वो लोग आपके हर संभव मदद करेंगे। हालांकि आपका प्रतिष्ठा यहाँ भी बढ़ता नजर आएगा। जो भी प्रोजेक्ट पर आप काम कर रहे हैं उस प्रोजेक्ट के कारण आपकी कंपनी को बड़ा मुनाफा होगा। जो कारोबारी हैं आप बहुत ज़्यादा एक्टिव रहेंगे और नए नई चीज़ों को आप लाने की कोशिश करेंगे, जिसके कारण आपका कारोबार अच्छा चलेगा। जीवन साथी के साथ मिलकर अगर कोई कारोबार करते हैं या करना चाहते हैं तो वो ज़्यादा आपको फ़ायदे दे सकता है इस नवंबर के महीने में। हालांकि इस समय आप चाहें तो अपने व्यवसाय को विस्तार दे सकते हैं, क्योंकि ये आपके लिए अच्छा है। स्वास्थ्य की बात करें, कमर, पेट या फिर रीढ़ की हड्डी के निचले हिस्से में थोड़ी सी समस्या है, यहाँ पर आपको ध्यान देना चाहिए। और अगर आपको किसी तरह का कोई प्रॉब्लम है सांस की, तो खासकर घर से बाहर निकलते हैं तो अच्छे से आप मास्क वगैरह लगाएं, गॉगल्स पहने, ताकि आपको एलर्जी जैसी समस्या से आप खुद को बचा सकें। इस समय आपके माँ के स्वास्थ्य में सुधार होगा और साथ ही अगर आपके धन की बात करें तो सामान्य है, क्योंकि आप कमा भी रहे हैं और बचा भी पाएंगे, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं। लेकिन कहीं आप धन इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आपको बड़े मौके भी मिलते नजर आएंगे। अपने पैसों को संभाल के रखें, क्योंकि चोरी होने का भय भी नवंबर के महीने में बना हुआ है। ऐसे में कोई धोखा ना दे दे, कोई आपसे छल करके आपके पैसे हड़प ना ले, कहीं आप किसी की बातों में आकर कहीं पैसे इन्वेस्ट कर देते हैं गलत जगह, वहाँ डूब ना जाए, या फिर कहीं आपने किसी को ऊपर ट्रस्ट किया और वो पैसे ही लेकर भाग गया। बहुत तरह की चीज़ें होती है दुनिया में, तो ज़रा संभल के रहिएगा, क्योंकि धन के मामलों में धोखा मिलने के योग हैं। और माँ जो है, अब यहाँ पर आप उनके स्वास्थ्य का चूँकि पॉजिटिव रिजल्ट है और माँ से आपको कोई लाभ होगा। आपके घर परिवार में कोई अगर धन की परेशानी चल रही है तो वो अभी फ़िलहाल बहुत अच्छी होती नहीं दिख रही, तो यहाँ आपको ध्यान देना है। हालांकि आपके जो इनकम वाला पार्ट है वो बढ़ेगा, आमदनी बढ़ेगी, धीरे धीरे आर्थिक संकट दूर होंगे। आकस्मिक लाभ के चक्कर में बुरे फंस जाइएगा, इसलिए लॉटरी, जुआ, सट्टा वगैरह से दूर रहिएगा। अगर हम आपके घर परिवार की बात करते हैं तो देखिए, माँ के साथ आपके संबंध बेहतर हो रहे हैं, क्योंकि दिल की बातें शेयर कर पाएंगे। पिता को लेकर थोड़ी सी आप दोनों में उलझने हैं, कहा सुनी हो सकती है। ऐसे में आप तोल मोल कर बोलें, अपनी मर्यादा का ध्यान रखें। भाई बहनों को काम या पढ़ाई के सिलसिले में हो सकता है वो आपके घर से दूर रहें। हालांकि इस समय पैतृक संपत्ति के मामलों में थोड़े बहस होने होते हुए नजर आ रहे हैं, तो घर परिवार के साथ बैठकर चीज़ों को सुलझाइए, वरना अलगाव की स्थिति हो सकती है। तो रिश्तों को बनाए रखें। नया वाहन वगैरह खरीदने के योग हैं, लेकिन नवंबर के महीने में आप चाहें तो ले सकते हैं।
तो ओवरऑल थोड़ा सा पारिवारिक जीवन में आपको संभल के रहना है। बात करते हैं लव रिलेशनशिप की। देखिए, लव लाइफ आपकी जो दिक्कतें चली आ रही थी, जो जिस वजह से आप थोड़ी सी परेशान थे, तो वो चीज़ें अब इस नवंबर के महीने में दूर हो रही हैं। आपका लव या आप अपने लव से विवाह करने की चाह रहे हैं तो घर वालों से इसके लिए बात आपको करना चाहिए, क्योंकि इस समय आप उनको मनाने में कामयाब हो सकते हैं, घर वाले आपकी बातें मान सकते हैं। तो आप चाहें तो आगे बढ़कर इन चीज़ों को, अगर आपको लगता है कि वो आपका सच्चा जीवन साथी हो सकता है तो ज़रूर बात करें। और अपने और अपने लव के बीच किसी तीसरे को ना आने दे, वरना किसी तीसरे की वजह से आप लोगों में दूरी ना आ जाए, इसका भी ध्यान रखिएगा। और इस समय अगर हम आपके वैवाहिक जीवन की बात करें तो सोशल मीडिया के ज़रिए आपको अपना यहाँ जो जीवन साथी के साथ आप बहुत सारे वक्त बिताएंगे और सोशल मीडिया वगैरह में भी व्यस्त रहते नजर आएंगे। वैसे आपका विवाह तय होता हुआ भी दिख रहा है। तो कुल मिलाकर ये समय ऐसा है जब आप फैमिली प्लानिंग कर सकते हैं, संतान प्राप्ति के योग भी बन रहे हैं। तो तुला वालों के लिए ये जो नवंबर का महीना है, ये चारों तरफ से खुशियां तो लेकर आया है, लेकिन अब जानते हैं आपके लिए ये दिसंबर का महीना क्या कुछ बदलाव लेकर आने वाला है। देखिए तुला राशि वालों, आपके लिए दिसंबर के महीने में बहुत सारे ग्रहों का परिवर्तन भी होगा। तो पहले ग्रहों की चाल के बारे में ही जानते हैं। और इस महीने में शुक्र आपके लग्न में है, सूर्य बुध केतु धन भाव में है, शनिदेव गुरुदेव चौथे भाव में है, मंगलदेव छठे भाव में है, चंद्रमा और राहु आपके अष्टम भाव में रहेंगे। और शुरुआत में चूंकि चंद्रमा अष्टम भाव में है तो यानी धन के मामलों में आपको बहुत ज़्यादा सोच विचार कर ही निर्णय लेना होगा। और इसमें हो सकता है आपको किसी से उधार लेना पड़ जाए। वैसे पहला सप्ताह थोड़ी सी टेंशन देगा, लेकिन फिर भी चार पाँच छः ये तीन दिन ऐसे होंगे जब आपके जीवन में कुछ पॉजिटिव रिजल्ट मिलेंगे। मेहनत तो करना ही होगा, लेकिन उसका फल भी बड़ा मीठा होगा। और दूसरे सप्ताह में आपके धन, जो आपकी इनकम है वो बढ़ने के योग बन रहे हैं, तो आपके धन वाला पार्ट आपका मजबूत होगा। और साथ ही थोड़ी सी आ, कुछ मामलों में असफलता भी है, तो धैर्य बनाए रखें। संतान के साथ जो व्यवहार है आपका, वो आप बेहतर बनाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आपको लगेगा जैसे संतान आपकी कहे में नहीं है, तो ऐसे में थोड़ा सा ध्यान दें उनके ऊपर। मेहमान आएंगे। और इस समय अगर हम तीसरे सप्ताह की बात करें दिसंबर के महीने की, तो थोड़ी सी मन में उछल उथल पुथल मची हुई है, इससे आपको बचना चाहिए। कानूनी मसले वगैरह में फंसने से बचिए, करियर को एक सही दिशा दीजिए। और अंतिम जो आपका दिसंबर का महीना है वो सुख और संपन्नता लाएगा। छोटी छोटी यात्राएं भी हो सकती है। संतान के विवाह को लेकर थोड़ी सी चिंताएं रहेंगी, लेकिन फिर भी आप प्रसन्न हैं क्योंकि बहुत सारी चीज़ें आपके पक्ष में आती हुई नजर आएंगी।
तो तुला वालों, नवंबर और दिसंबर के महीने में ढेर सारी चीज़ें बदल रही हैं, क्योंकि देखिए ऑफिस में किसी सहकर्मी से ज़्यादा आप जुड़ भी सकते हैं और विवादों का निपटारा भी हो सकता है। हालांकि भोग विलास में खर्चे होंगे, मानसिक शांति के लिए आप तो लगेगा जैसे थोड़ी कमी आ रही है। घर परिवार वालों के साथ एक साथ मिलकर रहने में आपको थोड़ी चुनौतियां महसूस होगी। यहाँ पर बुद्धि का सही उपयोग आप नहीं कर पाएंगे, चाह कर भी नहीं कर पा रहे हैं, तो ऐसे में ध्यान रखें और कार्य क्षेत्र में लापरवाही बिल्कुल भी ना करें। थोड़े से ज्वाइंट पेन का ख्याल रखिए और ग्रहों के प्रभाव के कारण बनते हुए बिगड़ते हुए कुछ ऐसे समीकरण होंगे जो आपके लापरवाही के कारण ज़्यादा हानि दिलाएगा, इसलिए लापरवाही तो बिल्कुल भी ना करें। अब गलत कार्यों से खुद को दूर रखिए और यात्रा वगैरह अगर करते हैं तो संभल कर करें। हालांकि नींद जरूर लें और दूसरों के मामलों में हस्तक्षेप ना करें। क्या करेंगे? रोज शाम में ओम शं शनैश्चराय नमः का जप करें ताकि आपके जीवन में खुशियां आपको आसानी से मिले। और तीसरी बात, जीवन में सब कुछ आसानी से मिलेगा। हर हर महादेव। फिलहाल धन्यवाद।